मामला 2014 से चल रहा है ज़मीनी विवाद का। उस समय sapa की सरकार होती थी। sapa की सरकार में ज़मीनों को कैसे कब्जा किया जाता था ये सबको पता है। और पूर्व जिला पंचायत सदस्य प्रेम यादव, ये उस समय sapa के ही शासन में थे, जिला पंचायत हुए और sapa के नेता भी रहे हैं। और जिस तरह से बताया जा रहा है, देवरिया में भी ज़मीनों को कब्जा किया इन्होंने, अपने गांव में भी किया और ये ज़मीनी विवाद में ही हत्या हुई।
नमस्कार, मैं गौरव कुमार पांडे और इस वक्त UP Tak की टीम मौजूद है देवरिया शहर में। मैं मेरे साथ इस वक्त कुछ लोग मौजूद हैं, आइए इनसे चर्चा करते हैं। सत्यप्रकाश दुबे और जो premchand yadav वाले जो मामला है उसको लेकर देवरिया शहर के लोग जो है क्या कुछ सोचते हैं। आपका नाम?
अमित।
तो अमित जी, इस पूरे घटना से आप अवगत हैं?
हाँ, इस समय तो पूरा देश अवगत है इस घटना से।
तो क्या कुछ कहेंगे इस मामले पर?
इस मामले पर कहना यही है कि जिस निर्दयतापूर्वक इस परिवार को मारा गया है, बहुत ही निंदनीय है, बहुत ही दुखद घटना है।
जी।
एक
लेकिन पहले तो premchand yadav की हत्या हुई थी।
हाँ, पहले मौके पर तो हम लोग भी मौजूद नहीं थे और जो बच्चा है यहाँ वो भी नहीं था। सुनने में यही आ रहा है, वहाँ के लोग यही बता रहे हैं कि पहले premchand yadav जी को मारा गया है, फिर premchand yadav जी के जो लोग थे वो आके इनके परिवार को मारे हैं। ये तो क्लियर होगा। सुनने में ये भी आ रहा है उनके घर के लोग कह रहे हैं किसी का फ़ोन आया था, उस फ़ोन की कॉल रिकॉर्डिंग निकले ना, प्रशासन कॉल डिटेल निकाले, पता चल जाएगा किसका फ़ोन आया था सुबह में। सबसे बड़ा तो तथ्य यही है, कॉल डिटेल।
तो मतलब दे, तो देवरिया शहर के लोग जो है इस मामले को लेकर कितने ज़्यादा जागरूक हैं, मतलब क्या क्या आपको इस पूरे घटनाक्रम के बारे में पता है?
घटनाक्रम के बारे में यही पता है कि बच्चा भी यही बता रहा है, बाकी वहाँ के लोग भी यही बता रहे हैं। मामला 2014 से चल रहा है ज़मीनी विवाद का। उस समय sapa की सरकार होती थी। sapa की सरकार में ज़मीनों को कैसे कब्जा किया जाता था ये सबको पता है। और पूर्व जिला पंचायत सदस्य प्रेम यादव, ये उस समय sapa के ही शासन में थे, जिला पंचायत हुए और sapa के नेता भी रहे हैं। और जिस तरह से बताया जा रहा है, देवरिया में भी ज़मीनों को कब्जा किया इन्होंने, अपने गांव में भी किया और ये ज़मीनी विवाद में ही हत्या हुई है इस परिवार की।
तो ये जैसा कि यहाँ सत्यप्रकाश दुबे का आपने घर देखा, क्या आप उनके घर पर गए?
हाँ, घर पे गया था एक दिन।
तो क्या आपने पाया वहाँ पर?
कुछ नहीं, घर में कुछ नहीं है। एक कटरैन पड़ा हुआ है, वो भी टूट चुका है। बच्चा रहने की स्थिति में वहाँ पे नहीं है। इस बच्चे को देवरिया में रखा गया है।
तो premchand yadav के घर गए आप?
नहीं, वहाँ नहीं गया मैं।
तो उनके घर की स्थिति आपने नहीं देखी?
नहीं, घर की स्थिति मैं देख रहा हूँ, मीडिया पे देख रहा हूँ, आलीशान बंगले बने हुए हैं।
तो इस पर आप क्या कहेंगे?
कहना यह कि संपन्न परिवार है प्रेम यादव का, एक जिला पंचायत सदस्य, हमारे रिलेशन में भी जिला पंचायत हैं, हमारे रिलेशन में भी ग्राम प्रधान लोग रह चुके हैं, लेकिन इस तरह की मकान हमारे यहाँ तो नहीं है। इस तरह की मकान हमारे यहाँ नहीं है।
तो और सत्यप्रकाश दुबे की खेतीबाड़ी के बारे में आपको पता है?
हाँ, खेती बाड़ी सुनने में आ रहा है कि लगभग वही तीस बीघे के लगभग थी, चौंतीस बीघे की लगभग। जी।
तो मतलब खेती बाड़ी भी है प्लस उनकी फाइनेंशियल कंडीशंस भी जो है वो कुछ खास नहीं थी, क्योंकि उनका बड़ा बेटा जैसा कि आप जानते हैं कि वो पंडित ही कराने गया था, इसी चक्कर में जो है वो बच गया।
हाँ, पंडित कराने गया था, इसी चक्कर में वो बच गया, इसी चक्कर में बच गया वो। और उनके पिताजी थे, उनके पिताजी से मैं परिचित था।
अच्छा, आप जानते थे उनको?
हाँ, उनके पिताजी से परिचित था। वो एक अपना एक विद्यालय नेशनल पब्लिक स्कूल, वहाँ वो बस में ड्राइविंग करते थे।
तो कैसे व्यक्ति थे वो?
बस बस चला बस चला
अच्छा, तो वो उस स्कूल में बस चलाते थे। तो वो उनके व्यक्तित्व के बारे में बताइए कुछ।
बहुत अच्छे व्यक्ति थे, बहुत सज्जन व्यक्ति थे। अगर सज्जन ना होते तो फिर हम लोग उनको रखते नहीं।
तो ये विद्यालय आपका था?
विद्यालय मेरा नहीं था, गार्जियन है, बड़े भाई हैं, विद्यालय चलाते हैं लोग, उसी विद्यालय में वो नौकरी करते थे।
तो कभी ऐसे आम बोलचाल में आपसे बातचीत हो गई हो या कभी?
नहीं, बोलचाल में कभी बातचीत नहीं हुई, सामने रहते थे, देखते थे, देखने से भी पता चल जाता है इंसान कैसा है।
बिल्कुल। तो अभी इस पूरे मामले को लेकर जो प्रशासन स्तर पर जो कार्रवाई चल रही है उसको लेकर क्या कहेंगे आप?
आ, अभी
जैसे कि शलभमणि त्रिपाठी एक्टिव हुए, उन्होंने जो है सीएम योगी आदित्यनाथ से मुलाकात की, मुलाकात करने के बाद जो है देर शाम जो ऑर्डर्स आए उनको लेकर क्या कहेंगे?
मुलाकात करने के बाद ही, हाँ, मुलाकात करने के बाद ये जो सारे लोग सस्पेंड हुए हैं, ये कार्रवाई तो पहले दिन ही हो जानी चाहिए। और सिर्फ इन्हीं लोगों को नहीं, कप्तान और डीएम को भी सस्पेंड होना चाहिए उसी दिन।
तो क्या लगता है कि मत
क्योंकि अभी एक दिन पहले पुरवा चौराहे पे एक चौहान जी, राजाराम चौहान जी के जो दामाद थे, उनकी भी हत्या हुई और हत्या करने वाला यही बिरादरी थी।
तो मतलब कुल मिला जुलाकर जो देहात क्षेत्रों में होते हैं उन क्षेत्रों में जो है प्रशासन जल्दी शिकायतों पर गौर नहीं करता, आपका कहने का मतलब ये है?
प्रशासन अगर गौर करता तो किसी को देवरिया नहीं आना पड़ता। अगर वहाँ के लोकल विधायक सत्यप्रकाश, क्या नाम है, जयप्रकाश निषाद जी, मैं एक बार कहना चाहूँगा, अगर उन्होंने इस मामले को थोड़ा सा भी गंभीरता से लिया होता।
हालांकि यहाँ सवाल एक और है कि पीड़ित बच्चे ने ये बताया है कि वो कई बार उनके पिता जो है शिकायत लेकर स्थानीय विधायक के पास पहुंचे थे, लेकिन विधायक ने इस मामले पर जो है ध्यान नहीं दिया। इस पर क्या कहेंगे आप?
हाँ, ध्यान नहीं दिया। अगर ध्यान दिए होते तो शायद ये मामला नहीं होता। और बच्चा थाने में जाता था, थाने में उसको सुनने में आ रहा है कि थाने में गाली दी जाती थी, धमकाया जाता था कि थाने में जाओगे तो मार दिया जाएगा। और ये भी बच्चा बता रहा था कि जब जब पंचायत हुई गाली दिया गया, मारा गया, पीटा गया।
अच्छा, अब premchand yadav के घर से जो है ये इस तरह की बातें सामने आ रही हैं कि उनकी पत्नी है और उनके बच्चे जो हैं, बच्चियां जो हैं वो आरोप लगा रही हैं कि पहला फ़ोन जो है इस सत्यप्रकाश दुबे के बेटे ने जो है वो किया था, उस पर क्या कहेंगे आप?
नहीं, बच्चा तो ये बता रहा है कि बच्चा बाहर था, वो किसी पूजा पाठ में गया हुआ था, पितृपक्ष की कोई पूजा थी उसमें गया हुआ था। कॉल डिटेल निकालें, दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा उसमें, किसने फ़ोन किया था।
तो मतलब सबसे बड़ा सवाल ये है कि वो फ़ोन पहला किसका था?
हाँ, फ़ोन पहला किसका गया था, कॉल डिटेल से ही पता चलेगा।
हालांकि प्रशासन ने अभी तक इस पर कुछ कहा नहीं है।
नहीं, अभी तक कोई इस पे जवाब नहीं आया प्रशासन का।
तो मतलब यहाँ की जनता भी डिमांड करती है कि इस इस बात की जो है खोजबीन हो कि सबसे पहला फ़ोन किसने किया था।
हाँ, सबसे पहला फ़ोन निर्भर इसी पे करता है कि सबसे पहला फ़ोन किसका गया था, गया था कि नहीं गया था, या फिर वो अपने मन से चढ़े थे दरवाजे पे। हाँ, ये जानना जरूरी है।
अच्छा, इसके अलावा एक और बात सामने आ रही है कि सत्यप्रकाश दुबे के एक भाई हैं, उनका भी जो है जिक्र किया गया है premchand yadav के घर से कि वो भी जो है यहाँ पर रहे हैं, उनको जो है बैठाया गया था और तमाम ऐसे आरोप लगाए गए, एलिगेशंस लगाए गए कि उन्होंने भी कुछ कुछ बातें कही, उस पर क्या कहेंगे आप?
नहीं, उस पर बहुत जानकारी नहीं है। जहाँ तक सुनने में आया है कि वो उन्हीं के यहाँ रहते थे, यादव जी के यहाँ ही रहते थे। आठ बीघे ज़मीन उन्होंने बैनामा कर दी थी। बैनामा की तो थी, उनके खाते की जांच की जाए, पैसा मिला था कि नहीं मिला था आठ बीघे का। आठ बीघे ज़मीन मामूली तो नहीं होती है ना। आखिर पैसा अगर जब बैनामा हुआ, बैमा, बैनामा हुआ होगा तो पैसा तो इनके खाते में आया होगा ना। खाते की भी जांच की जाए, उसमें भी पता चल जाएगा।
तो अब जिस प्रकार से यहाँ के जो विधायक हैं शलभमणि त्रिपाठी, वो काफ़ी एक्टिव हैं, तो इनको लेकर जो है क्या कहेंगे आप?
पूरा भरोसा है अपने विधायक पे, पूरा भरोसा है। और बच्चा भी कह रहा था अगर ऐसा विधायक मेरे यहाँ होता तो शायद मेरे परिवार की हत्या नहीं हुई होती। हम तो चाहते हैं कि इस तरह का विधायक हमें आजीवन मिले।
हालांकि अब समाजवादी पार्टी का डेलीगेशन भी अब पहुंच रहा है, मतलब आप देखें तो जिलाध्यक्ष भी जो है सत्यप्रकाश दुबे घर पहले जाते हैं, फिर उसके बाद premchand yadav के घर जाते हैं।
जाने का मतलब क्या है, वो सब जानते हैं कि वहाँ सत्यप्रकाश के सत्यप्रकाश दुबे जी के घर में कोई नहीं है, तो स्वाभाविक सी बात है जाएंगे। वो तो जा रहे हैं यादव जी के घर।
अच्छा, अखिलेश यादव और शिवपाल सिंह यादव ने भी उस मुद्दे को लेकर जो है संवेदना व्यक्त की है और साथ साथ ये भी कहा है कि समाजवादी पार्टी का डेलीगेशन जाएगा तो सत्यप्रकाश दुबे के पहले घर जाएगा, उसके बाद जो है premchand yadav के घर जाएगा, मतलब दोनों ही परिवारों से मिलेगा। इस पर क्या कहेंगे आप?
हम भी यही कह रहे हैं कि जांच होनी चाहिए। हो सकता है तीसरा कोई आरोपी हो जिन्होंने इधर भी हत्या की उधर भी हत्या की, जांच होनी चाहिए इसमें।
तो मतलब कई सारे ऐसे सवाल हैं जो कि देवरिया शहर के युवा जो है वो जानना चाहते हैं कि आखिरकार ये हत्या क्यों की गई, आखिरकार पहला फ़ोन किसका था, और इसके अलावा प्रशासन को ये भी जो है सवाल का जवाब ढूंढना चाहिए कि आखिरकार वो जो फ़ोन कॉल था वो किसका था, और साथ साथ जो है ये जो पूरी कार्रवाई चल रही है ये कार्रवाई जो है कहाँ तक कब तक खत्म होगी, और अभी भी लोगों के मन में ये सवाल है कि आखिरकार ये इतनी हत्याएं क्यों की गई हैं। तो बाकी तमाम अपडेट्स के लिए आप पढ़िए UP Tak की वेबसाइट, जिसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया, और तमाम ऐसे वीडियोज़ और अपडेट्स देखने के लिए आप देखते रहें UP Tak. धन्यवाद।